हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज मैं आप लोगों को Active Voice को Passive Voice में बदलने सिखाऊंगा। और दोस्तों कुछ एडवांस्ड सेंटेंसेस होंगे, तो आप लोग सभी इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। हालांकि दोस्तों मैं आप लोगों को एक एक रूल बताऊंगा और आपको 100% समझ में आएगा। बस आप लोगों को इस वीडियो को पूरा देखना है। और इसी तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में भी पूछे जाते हैं, थोड़े से अलग किस्म के, तो आप लोग सभी इस वीडियो में बने रहिए और पूरा वीडियो जरूर देखिए। आज का पहला सेंटेंस है कैन we do it. तो यहां पर यह इंट्रोगेटिव सेंटेंस है, इसका हिंदी हुआ क्या हम लोग यह कर सकते हैं, कैन we do it. तो सबसे पहले इसे हम लोग चेंज कर देंगे एफर्मेटिव में, वी कैन डू इट, हम लोग यह कर सकते हैं। तो दोस्तों Passive Voice में क्या करेंगे, इट को पहले कर देंगे और जहां पर कैन रहेगा या फिर मे यूज होगा या फिर शुड रहेगा, माइट रहेगा, मस्ट रहेगा, तो Passive Voice में बदलने के लिए बी का यूज करते हैं, प्लस वर्ब थ्री। यानी यहां पर एक तरह से modal verbs plus be plus verb three. तो यहां पर क्या हो जाएगा, इट कैन बी डन, और यहां पर वी है तो यहां पर लिखेंगे by us, it can be done by us. अब यहां पर क्या है, इंट्रोगेटिव है, कैन पहले है तो यहां पर भी हम लोग क्या कर देंगे, कैन को पहले लिख देंगे और इसे स्मॉल लेटर में लिख देंगे, कैन इट बी डन। यहां से कैन हट जाएगा और शुरू में आ जाएगा can it be done by us. तो यहां पर लिखेंगे can it be done by us, क्या यह हम लोगों के द्वारा किया जा सकता है। Cook the food at once, यानी कि तुरंत खाना बनाओ। एक तरह से ऑर्डर है, तो जब भी ऑर्डर रहेगा तो उसमें आप लिख सकते हैं यू आर ऑर्डर्ड। यहां पर एक तरह से यू छिपा हुआ है, you cook the food at once, लेकिन ये यू हम लोग नहीं बोलते हैं। जैसे मैं आपसे कहूं राइट इट, तो वहां पर क्या है, यू राइट इट, यानी कि तुम लिखो। तो हम लोग शॉर्ट में क्या बोलते हैं, राइट इट, इसे लिखो, और यू को नहीं बोलते हैं। तो उसी प्रकार यहां पर है cook the food at once, तो यहां पर लिखेंगे you are ordered to cook the food at once.
You are ordered to cook the food at once. दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंपॉर्टेंट है और इस तरह के सेंटेंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। Do not insult the poor, यानी कि गरीबों की बेइज्जती ना करें। तो इस तरह के सेंटेंस को हम लोग लेट से बनाते हैं। लेट, इसके बाद लिखेंगे the poor, let the poor not be insulted, let the poor not be insulted. और दोस्तों मान लीजिए यहाँ पर यू छिपा हुआ है, you do not insult the poor, तो लास्ट में आप बाय you भी लिख सकते हैं और नहीं भी लिख सकते हैं। Let the poor not be insulted by you. Let him do it, उसे यह करने दो। तो यहाँ पर लेट पहले से ही लगा हुआ है, तो दोस्तों इसे Passive Voice में बदलने के लिए यहाँ पर भी बी का यूज करेंगे प्लस वर्ब थ्री। तो दोस्तों एक चीज का आप ध्यान रखेंगे कि पूरे Passive Voice में वर्ब थ्री यानी कि पास्ट पार्टिसिपल का यूज होता ही है, चाहे सेंटेंस किसी भी प्रकार का हो। तो यहाँ पर लिखेंगे लेट और इट को पहले लिखेंगे, let it be done, do से डन बन जाएगा, let it be done by him, यानी कि दोस्तों उसे यह करने दो और यहाँ पर हुआ उसके द्वारा यह होने दिया जाए, let it be done by him. I can not please her, मैं उसे खुश नहीं कर सकता, तो वह मेरे द्वारा खुश नहीं हो सकती। तो हर से यहाँ पर क्या बन जाएगा, she, she can not be pleased, she can not be pleased. अब दोस्तों एक चीज का आप ध्यान रखेंगे कि हमेशा प्लीज विद होता है, बाय नहीं होता है, तो यहाँ पर विद यूज करेंगे, विद आई से मी बन जाएगा, she can not be pleased with me. तो दोस्तों इस तरह के क्वेश्चंस एग्जाम में आ सकते हैं या फिर कोई भी आपको उलझाने के लिए पूछ सकते हैं। आपको लगेगा कि मेरा आंसर बिल्कुल सही है, आप यहाँ पर बाय मी लिख देंगे, लेकिन थोड़ा सा आपका गलत हो जाएगा, यहाँ पर विद यूज करना पड़ेगा। She can not be pleased with me. Stand up on the bench, bench पर खड़े हो जाओ, यह तो एक तरह से आदेश है ही, तो यहाँ पर लिखेंगे you are ordered to stand up on the bench.
You are ordered to stand up on the bench. Let us eat this apple. आओ इस सेब को खाएं। तो यह सेब हमारे द्वारा खाया जाए, यानी कि let this apple be eaten by us. Let this apple be eaten by us. We say that the earth is round. हम लोग कहते हैं कि पृथ्वी गोल है, तो हम लोग कहते हैं को बना देंगे यह कहा जाता है। It is said that, it is said that the earth is round. It is said that the earth is round. दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस काफी इंपॉर्टेंट है और थोड़ा सा एडवांस्ड है, आप लोग इस वीडियो कृपया पूरा जरूर देखेंगे और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लेंगे और आप लोग चेंज इनटू Indirect Speech के प्लेलिस्ट में भी जा सकते हैं। यदि आप एक स्टूडेंट हैं तो आप लोगों को बहुत सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। Why did you laugh at me, तो यह किस Tense में, सिंपल पास्ट Tense में। तो पहले एक सिंपल पास्ट Tense का एग्जाम्पल लेते हैं इसी तरह के, जैसे मान लीजिए you laughed at me, you laughed at me, आप मुझ पर हंसे। तो दोस्तों यहां पर मी को आई में कन्वर्ट कर देंगे, आई, और सिंपल पास्ट Tense में वाज वर का यूज करते हैं, आई के साथ वाज लगता है, I was laughed. अब दोस्तों इस एट को साथ में ही लिखेंगे, यानी लाफ्ड एट। अब दोस्तों फिर बाय लिखेंगे, by you, I was laughed at by you. अब दोस्तों जैसे यहां पर वाई है तो यहां पर भी वाई लिख देंगे और वाई के बाद हेल्पिंग वर्ब वॉज को यूज करेंगे, यहां से वॉज को हटा देंगे। Why was I laughed at by you, यहां पर क्वेश्चन मार्क दे देंगे। इसे अच्छे से हम लोग लिख लेते हैं, why was I laughed at by you, why was I laughed at by you. May he live long, यानी कि उसकी उम्र लंबी हो। तो दोस्तों यह एक तरह से प्रार्थना है, तो यहां पर लिखेंगे it is prayed that he may live long, दोस्तों सेंटेंस के अनुसार it is prayed या फिर it is requested या फिर you are ordered, इस तरीके से आप लिख सकते हैं, यानी सेंटेंस के सेंस के अनुसार। जैसे यहाँ पर है मे ही लिव लॉन्ग, ईश्वर करे कि वह लंबा जिए, तो एक तरह से प्रार्थना है, दुआ है, इसलिए यहाँ पर प्रे यूज करेंगे। It is prayed that he may live long. Next sentence दोस्तों काफी इंटरेस्टिंग है, don't disturb me please. तो जहाँ पर प्लीज या काइंडली का यूज रहेगा तो वहाँ पर आप रिक्वेस्ट करते हैं, तो हमेशा लिखेंगे यू आर रिक्वेस्टेड। तो यहाँ पर लिखेंगे यू आर रिक्वेस्टेड। और दोस्तों डोंट को हमेशा ही नॉट टू में चेंज कर देंगे, not to disturb me. You are requested not to disturb me. Don't drink too much, यानी कि ज्यादा मत पियो। तो एक तरह से यह एडवाइज है, तो यहाँ पर लिखेंगे you are advised not to drink too much. You are advised not to drink too much. It is time to take tea, यह चाय पीने का समय है। और दोस्तों इसे Passive Voice में लिखेंगे, यह समय है चाय के लिए उसको पिया जाना, यानी कि it is time for tea to be taken. It is time for tea to be taken. जैसे दोस्तों मान लीजिए यह क्रिकेट खेलने का समय है, it is time to play cricket, तो यहाँ पर लिखेंगे it is time for cricket to be played. दोस्तों यह काफी इंपॉर्टेंट सेंटेंस है, what were they doing, वे लोग क्या कर रहे थे। तो दोस्तों इसे लिखेंगे उन लोगों के द्वारा क्या किया जा रहा था, यानी कि what was being done, जिसमें दोस्तों आईएनजी फॉर्म रहेगा तो यहाँ पर हमेशा बीइंग यूज करेंगे, बी यूज नहीं करेंगे, चाहे वह किसी भी Tense में हो, यानी कि खासतौर से कंटिन्यूअस Tense, चाहे प्रेजेंट में हो या पास्ट में, आपको बीइंग यूज करना है। What was being done, यानी क्या किया जा रहा था उन लोगों के द्वारा, बाय देम।
मान लीजिए आप लोगों को एक सेंटेंस प्रेजेंट में देते हैं, what are you doing, तो इसे आप लोग Passive Voice में कन्वर्ट करेंगे और अपना आंसर कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेंगे, what are you doing. Next sentence काफी इंटरेस्टिंग है, वी एक्सपेक्ट गुड न्यूज, हम लोग गुड न्यूज की आशा करते हैं। तो यह सिंपल प्रेजेंट Tense में, इसमें is am are plus verb three use करते हैं और ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बनाते हैं। जैसे गुड न्यूज है तो इसे पहले लिखेंगे गुड न्यूज। न्यूज में पहले से ही एस लगा रहता है, इसका मतलब यह नहीं कि यह प्लूरल फॉर्म में है, न्यूज हमेशा ही सिंगुलर होता है। तो यहाँ पर लिखेंगे good news is expected by us, we को अस में कन्वर्ट कर देंगे, good news is expected by us. I had read a book, तो जहाँ पर हैज, हैव और हैड यूज होता है तो हमेशा had been, has been, have been लिखते हैं। और यहाँ पर अ बुक ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को सब्जेक्ट बना देंगे, अ बुक हैड बीन और यहाँ पर रेड हो जाएगा। स्पेलिंग सेम रहता है, प्रोनाउंसिएशन रेड हो जाता है। A book had been read by me. Have you written a letter, यानी प्रेजेंट परफेक्ट Tense में, हालाँकि यह इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। मान लीजिए कि अभी हैव नहीं है, हैव इधर है, you have written a letter affirmative में, तो क्या होता, a letter has been written by you, तो हैज लगाते तो हैज को यहाँ पर पहले कर देंगे इंट्रोगेटिव बनाने के लिए, हैज अ लेटर और बीन हमेशा सब्जेक्ट के बाद, been written by you, has a letter been written by you. Do you see that bird, यह भी इंट्रोगेटिव में है और यह सिंपल प्रेजेंट Tense में है, इसमें इज को पहले करेंगे, is that bird seen by you. जैसे मान लीजिए यू सी दैट बर्ड इतना ही रहता तो आप क्या लिखते, that bird is seen by you, तो इज लगता है यहाँ पर। अब इंट्रोगेटिव बनाने के लिए उसी इज को पहले लिखना पड़ेगा, is that bird seen by you. He does not obey me, वह मेरी आज्ञा नहीं मानता है, तो यहाँ पर मी को आई में कन्वर्ट कर देंगे, आई के साथ एम लगता है, सिंपल प्रेजेंट Tense में एम यूज करेंगे, I am not obeyed ही है तो इसे हिम में कन्वर्ट कर देंगे। I am not obeyed by him. और आज का आखिरी सेंटेंस है डू योर ड्यूटी, अपना कर्तव्य निभाओ। तो यहां पर लेट से शुरू करेंगे, let your duty be done, let your duty be done. I hope dear students and friends कि आज का वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। और यदि आप और भी विस्तार पूर्वक सीखना चाहते हैं तो आपको एक प्लेलिस्ट नजर आ रहा होगा, उस पर क्लिक कीजिए और उसमें जितने भी वीडियोज हैं सभी वीडियोज को जरूर देखिए। All right dear students and friends, thanks for watching, have a great day.